नेक्स्ट पॉइंट है हमारा परचेज रिटर्न। ये पॉइंट हमारा परचेज ऑफ गुड्स से रिलेटेड है। गुड्स की अगर मैं बात करूं तो गुड्स को लेकर हमने परचेज ऑफ गुड्स देखा था और सेल्स ऑफ गुड्स देखा था। परचेज ऑफ गुड्स के अंदर हम गुड्स को परचेज करते हैं, जबकि सेल्स ऑफ गुड्स के अंदर हम गुड्स को सेल करते हैं। और इसके बाद हमने गुड्स को लेकर एक और टॉपिक देखा था जिसके अंदर हमने समझा था कि सेल के अलावा और भी कई रीजंस होते हैं जिसकी वजह से हमारे गुड्स डिक्रीज और रिड्यूस होते हैं। अगर आप गुड्स को सेल करोगे तो तो कंफर्म ही है कि गुड्स डिक्रीज होंगे ही होंगे, लेकिन हमने कुछ और केसेस भी देखे थे जहां पर सेल के अलावा और भी रीजंस थे गुड्स के डिक्रीज होने के, जिसके अंदर हमने ड्राइंग देखा था, चैरिटी देखा था, फ्री सैंपल देखा था, लॉस्ट बाय थेफ्ट देखा था, लॉस्ट इन ट्रांजिट देखा था, लॉस्ट बाय फायर देखा था। तो ये हमारे कई रीजंस बन जाते हैं जिनकी वजह से हमारा गुड्स डिक्रीज होता है। अब यहाँ पर आज हम इसी तरीके के एक और रीजन के ऊपर बात करने जा रहे हैं जो कि हमारा अदर देन सेल है और जिसकी वजह से हमारे गुड्स डिक्रीज होते हैं। तो आज हम देखेंगे परचेज रिटर्न। परचेज रिटर्न की वजह से भी हमारे गुड्स डिक्रीज होते हैं, रिड्यूस होते हैं। जब भी आप गुड्स को परचेज करते हो तो आपका गुड्स इंक्रीज होता है, लेकिन अगर मान लो जितने गुड्स आपने परचेज करें उनमें से दो चार गुड्स डिफेक्टिव आ जाएं या आपके यूज के ना हो या फिर गलत आ जाएं, तो फिर उस केस में आप उन गुड्स को वापस करवाते हो, उनको रिटर्न करते हो। तो जब भी हम परचेज ऑफ गुड्स में से कुछ गुड्स को रिटर्न करते हैं तो उन रिटर्न करे गए गुड्स को हम परचेज रिटर्न का नाम देते हैं। तो यहाँ पर अगर मैं गुड्स की बात करूं तो सबसे पहले हम गुड्स को परचेस करते हैं और जब भी हम गुड्स को परचेस करते हैं तो हमारे पास उसके दो इफेक्ट आते हैं। पहला इफेक्ट होता है कि हमारा परचेजेस इंक्रीज हो जाता है। आप चाहे गुड्स को कैश में परचेस करो चाहे क्रेडिट में परचेस करो, हमारा परचेजेस तो इंक्रीज होगा ही होगा। और ये बात हमें अच्छे से पता है कि परचेजेस हमारे गुड्स को शो करता है। परचेजेस बढ़ने का मतलब है कि हमारे गुड्स बढ़ रहे हैं, गुड्स हमारा असेट होता है, असेट बढ़ेगा तो उसको हम डेबिट करते हैं। तो सिंपल सी बात है, जब भी हम गुड्स को परचेस करते हैं तो हमारा परचेजेस डेबिट होता है। तो ये तो हो गया हमारा पहला इफेक्ट। अब अगर मैं दूसरे इफेक्ट की बात करूं तो अगर हमने गुड्स को कैश में परचेस करा है तो हमारा कैश डिक्रीज हो जाएगा। कैश हमारा असेट है, असेट अगर डिक्रीज होगा तो उसको हम क्रेडिट करेंगे। तो अगर हमने गुड्स को कैश में परचेस करा है तो उस केस में हमारी जनरल एंट्री बनती है purchases account debit to cash account. लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि हम गुड्स को क्रेडिट में परचेस करें तो फिर उस केस में क्या होगा। तो एक बात तो कंफर्म है कि क्रेडिट परचेस हो चाहे कैश परचेस हो, परचेसेस तो हमारा इंक्रीज होना ही होना है, गुड्स तो हमारे बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे, तो परचेसेस हमारा डेबिट हो जाएगा। और अगर मैं क्रेडिट की बात करूं तो अगर हम गुड्स को उधार में खरीदते हैं तो उस केस में हमारी लाइबिलिटी इंक्रीज हो जाती है। क्वेश्चन में हमें अगर सेलर का नाम गिवन है तो हम सेलर को अपनी लाइबिलिटी बना लेते हैं, और अगर क्वेश्चन में सेलर का नाम गिवन नहीं है तो उस केस में हम क्रेडिटर लिख देते हैं। तो चाहे सेलर का नाम हो चाहे क्रेडिटर हो, दोनों ही हमारी लाइबिलिटी है और यहाँ पर हमारी लाइबिलिटी इंक्रीज होती है। तो लाइबिलिटी इंक्रीज हो रही है तो इसको हम क्रेडिट करेंगे। तो यहाँ पर अगर क्रेडिट परचेज है तो उस केस में हमारी जनरल एंट्री बनती है purchases account debit to creditor account. तो समझ में आ गया आपको। तो अभी तक जितनी भी बातें मैंने आपके साथ करी ये तो सिर्फ आपके लिए एक रिवीजन करवा दी मैंने, बाकी परचेज ऑफ गुड्स को लेकर सारी बातें हम पहले ही डिटेल में डिस्कस करके आ चुके हैं, इनकी Journal Entries को अच्छे से देख चुके हैं। आज तो हमारा डिस्कशन होने वाला है परचेज रिटर्न के ऊपर। पहले हमने गुड्स को परचेज करा तो हमारा परचेजेस इंक्रीज हो गया, अब हम गुड्स को रिटर्न करेंगे तो उस केस में हमारा परचेजेस डिक्रीज हो जाएगा। यहाँ पर हमारा परचेजेस डिक्रीज होगा, जिसको हम परचेज रिटर्न का नाम देंगे। परचेज रिटर्न भी हमारा परचेजेस ही है और ये भी हमारे गुड्स को ही शो कर रहा है, तो ये भी हमारा असेट होगा, असेट डिक्रीज होगा तो इसको हम क्रेडिट करेंगे। तो अगर आपने गुड्स को कैश में परचेज करा था और फिर उसके बाद आप उनमें से कुछ गुड्स को रिटर्न कर रहे हो तो उस केस में आपके परचेज रिटर्न के दो इफेक्ट होंगे। पहला कि आपका परचेजेस डिक्रीज होगा और साथ के साथ उन गुड्स को वापस करने की वजह से हमारा कैश इंक्रीज हो जाएगा, हमारे पास उन गुड्स का पैसा वापस आ जाएगा। लेकिन अगर मान लो कि आपने गुड्स को क्रेडिट में परचेज करा था और उसके बाद उनमें से कुछ गुड्स को आप वापस करवा रहे हो तो उस केस में क्या होगा? तो सिंपल सी बात है, पहला इफेक्ट तो ये होगा ही होगा, अगर आप गुड्स को रिटर्न करवा रहे हो तो आपका परचेजेस तो डिक्रीज होना ही होना है, आपके पास से गुड्स तो जाने ही जाने। अब अगर मैं इसके दूसरे इफेक्ट की बात करूं तो जब आपने गुड्स को क्रेडिट में परचेस करा था तो उस केस में आपकी लायबिलिटी इंक्रीज हुई थी। यहाँ पर लायबिलिटी क्या शो कर रही है कि आपके सर पे इतने का उधार है, आपने इतना पैसा उस सेलर को पे करना है जिस सेलर से आपने उधार में गुड्स परचेस करे। लायबिलिटी तो यहाँ पर यही शो करती है, लेकिन अगर आप उधार में परचेस करे गए गुड्स में से कुछ गुड्स को वापस करवा देते हो तो उस केस में आपकी लायबिलिटी डिक्रीज हो जाएगी। यहाँ पर परचेस करते समय आपकी लायबिलिटी इंक्रीज हुई थी कि आपने इतना पैसा पे करना है, लेकिन अगर आप कुछ गुड्स को वापस करवा देते हो तो उस केस में उतने गुड्स जो आपने वापस कराए उनका पैसा अब आपको पे नहीं करना पड़ेगा, उन गुड्स का पैसा आपकी लायबिलिटी में से कम हो जाएगा। तो यहाँ पर जितने के गुड्स आपने वापस कराए उतने की लायबिलिटी आपकी डिक्रीज हो जाएगी। तो समझ में आ रही है बात? थोड़ा बहुत समझ में आया? बाकी अभी एग्जाम्पल देखेंगे तो सारी बातें अपने आप क्लियर हो जाएंगी। तो अगर मैं इसके एग्जाम्पल की बात करूं तो यहाँ पर हमारा एग्जाम्पल है example number 56, bought goods from Mohan for rupees 30,000 in cash. तो यहाँ पर बिजनेस ने कैश में, क्वेश्चन ने साफ साफ बता दिया ये ट्रांजैक्शन आपकी कैश ट्रांजैक्शन है। तो बिजनेस ने कैश में मोहन से 30,000 का गुड्स परचेस करा है। तो यहाँ पर हम इसकी एंट्री किस तरह करेंगे ये तो आपको पता है, मुझे समझाने की जरूरत नहीं है, बहुत बार पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। सबसे पहले हमारा परचेजेस इंक्रीज होगा, यानी हमारा गुड्स इंक्रीज होगा और साथ के साथ हमारा कैश डिक्रीज होगा। तो हमारा परचेजेस का मतलब हो गया हमारा गुड्स, गुड्स हमारा असेट होता है, असेट बढ़ेगा तो उसको हम डेबिट करेंगे और साथ के साथ हमारा कैश डिक्रीज होगा, कैश भी हमारा असेट है, असेट डिक्रीज होगा तो ये क्रेडिट होगा। अब जिसको ये समझ में नहीं आ रहा इसका मतलब उसने परचेज ऑफ गुड्स वाली वीडियो को नहीं देखा है, तो आप जाके पहले परचेज ऑफ गुड्स वाली वीडियो को देखो, तभी तो आपको परचेज रिटर्न समझ में आएगा। तो हमारी एंट्री बन गई purchases account debit to cash account. Business के पास गुड्स आ गया और बिजनेस के पास से कैश चला गया, being the goods purchase in cash. तो यहाँ पर आज मैं आपको परचेज ऑफ गुड्स की जनरल एंट्री नहीं समझा रहा हूँ, बल्कि आज तो हम डिस्कस करेंगे परचेज रिटर्न के बारे में। तो आज हम परचेज रिटर्न की जनरल एंट्री देखेंगे। तो अगर मैं परचेज रिटर्न की बात करूं तो यहाँ पर इसके लिए हमारा एग्जाम्पल 57 है, जो कि हमें कह रहा है rejected and returned 10% of goods supplied by Mohan. तो ऊपर के एग्जाम्पल में देखो मोहन ने हमें 30,000 के गुड्स सप्लाई करे थे और यहाँ पर एग्जाम्पल नंबर 57 हमें बोल रहा है कि बिजनेस ने मोहन के सप्लाई करे गए 10% गुड्स वापस कर दिए। तो पहले बिजनेस ने मोहन से गुड्स को परचेज करा और बाद में जितने गुड्स परचेज करे थे उसका 10% गुड्स वापस कर दिया, तो ये 10% हमारा परचेज रिटर्न कहलाएगा। अब वापस करने का रीजन कुछ भी हो सकता है, हो सकता है गुड्स डिफेक्टिव हो, या फिर जो है जिस पर्पस से मंगाए गए हो वो पर्पस पूरा ना कर रहे हो, या फिर कोई क्वालिटी इशू हो, तो कोई भी रीजन हो सकता है गुड्स को वापस करने का। उसमें हमें नहीं जाना, हमें जितना बोला गया है हमें सिर्फ उतना ही काम करना है। तो यहाँ पर 30,000 का 10% कितना होता है, 3,000। तो 3,000 के गुड्स यहाँ पर वापस करे जा रहे हैं। सबसे पहले बिजनेस के पास से गुड्स जाएंगे, जिसको हम परचेजेस के नाम से दिखाते हैं। तो जब हमने गुड्स परचेज करे थे तो हमारा परचेजेस इंक्रीज हुआ था, लेकिन अब जब यहाँ पर हम गुड्स को वापस कर रहे हैं तो उस केस में हमारा परचेजेस डिक्रीज होगा। तो परचेजेस हमारा गुड्स है, गुड्स डिक्रीज होगा तो उसे हम क्रेडिट करेंगे। तो अब यहाँ पर हम परचेजेस को क्रेडिट में लिखेंगे और अकाउंटिंग हमें बोलती है कि जब भी आप गुड्स को वापस करवाओगे तो उसको आप परचेज रिटर्न के नाम से लिखोगे। तो यहाँ पर ये परचेज रिटर्न हमारे परचेजेस को ही शो कर रहा है, लेकिन इसको लिखा जाएगा परचेज रिटर्न के नाम से। अब यहाँ पर हमारे पास से गुड्स चले गए तो बदले में हमारे पास कैश वापस भी आएगा। जितने के गुड्स हमने वापस करें उतने का कैश तो मोहन हमें वापस करेगा। तो यहाँ पर हमारा कैश इंक्रीज हो जाएगा और जब भी हमारा कैश इंक्रीज होता है तो उसको हम डेबिट करते हैं, क्योंकि कैश हमारा असेट है, असेट बढ़ेगा तो उसे डेबिट करा जाएगा। तो हम कैश अकाउंट को डेबिट कर देंगे 3000 से, 3000 का कैश हमारे पास वापस आ गया और हमने 3000 का गुड्स रिटर्न कर दिया। तो हमारी एंट्री बन गई purchase account debit to purchase return account. तो ये बिल्कुल रिवर्स एंट्री है, जो एंट्री हम गुड्स को परचेज करते समय करते हैं उस एंट्री का बिल्कुल रिवर्स है ये, बस यहाँ पर हम परचेजेस की जगह पर परचेज रिटर्न लिख देते हैं। तो समझ में आ गया, बाकी आप नरेशन तो लिख लोगे। तो ये तो हो गया हमारा कैश परचेज। अब जरा क्रेडिट परचेज को भी देख लेते हैं कि आखिर क्रेडिट परचेज में किस तरह गुड्स को वापस करा जाता है। तो ये हमारा एग्जाम्पल 58 है, bought goods from Ramesh for rupees 70,000। तो बिजनेस ने रमेश से 70,000 के गुड्स परचेज करें। अब यहाँ पर हमें क्वेश्चन ने नहीं बताया कि ये ट्रांजैक्शन कैश है या क्रेडिट है। तो मैंने आपको कई बार समझाया हुआ है कि जब भी आपको क्वेश्चन के अंदर गिवन ना हो कि ट्रांजैक्शन कैश है या क्रेडिट है, तो उस केस में आपको ये देखना है कि क्या आपको पार्टी का नाम गिवन है। तो यहाँ पर बिल्कुल हमें पार्टी का नाम गिवन है, हमें सेलर का नाम बता रखा है, रमेश हमारा सेलर है। तो अगर आपको पार्टी का नाम गिवन है तो बस बात खत्म हो गई, यहाँ पर ये ट्रांजेक्शन आपकी क्रेडिट ट्रांजेक्शन मानी जाएगी। तो ये हमारी क्रेडिट ट्रांजैक्शन है। तो अब इसकी जनरल एंट्री किस तरह होगी, सबसे पहले तो हमारा परचेजेस इंक्रीज हो जाएगा। बिजनेस ने गुड्स तो परचेज करे ही है, तो हमारा परचेजेस इंक्रीज हो जाएगा। परचेजेस हमारा गुड्स है, गुड्स इंक्रीज हो रहा है, इसका मतलब हमारा असेट इंक्रीज हो रहा है, और जब भी हमारा असेट इंक्रीज होता है तो उसको हम डेबिट करते हैं। तो यहाँ पर हम परचेजेस अकाउंट को डेबिट कर देंगे 70,000 से, और साथ के साथ हमने उधार में गुड्स परचेज करा है तो हमारे बिजनेस की लाइबिलिटी भी इंक्रीज हो जाएगी। यहाँ पर लाइबिलिटी के नाम पर हम रमेश का नाम लिखेंगे, रमेश हमारी बिजनेस की लाइबिलिटी होगा, तो यहाँ पर हमारी लाइबिलिटी इंक्रीज होगी जिसको हम क्रेडिट करेंगे। लाइबिलिटी बढ़ती है तो हम क्रेडिट करते हैं, तो यहाँ पर हम लिखेंगे टू रमेश अकाउंट 70,000। तो हमारी एंट्री बन गई purchases account debit to Ramesh account. तो यहाँ पर आप नरेशन लिख लेना, being the goods purchase in credit, इसको सही कर लेना, यहाँ पर क्रेडिट आएगा। तो बात समझ में आ गई, एंट्री क्लियर हो गई। तो ये एंट्री तो आपको पहले से पता थी। आज तो हम देखेंगे अपनी परचेज रिटर्न वाली एंट्री। हमारा एग्जांपल 59, rejected and returned 20% of goods supplied by Ramesh. Business ने रमेश के द्वारा सप्लाई करे गए 20% गुड्स को वापस कर दिया, रिटर्न कर दिया। तो रमेश ने हमें 70,000 के गुड्स सप्लाई करे थे, जिसका 20% होता है 14,000। तो थाउजेंड हमारा परचेज रिटर्न हो गया, गुड्स वापस करे गए, इसका मतलब हमारा परचेजेस डिक्रीज हो जाएगा, बिजनेस के पास से गुड्स चले जाएंगे। और जब भी हमारा परचेजेस डिक्रीज होता है तो उसको हम क्रेडिट करते हैं और साथ के साथ यहाँ पर बिजनेस की लायबिलिटी भी डिक्रीज हो जाएगी, इसको सही कर लेना। रमेश जो कि हमारी बिजनेस की लायबिलिटी है वो डिक्रीज होगी और जब भी हमारी लायबिलिटी डिक्रीज होती है तो उसको हम डेबिट करते हैं। तो यहाँ पर हमारी एंट्री बनेगी Ramesh account debit to purchase return account 14,000। तो एक तरफ तो हमारी लायबिलिटी डिक्रीज हो गई और साथ के साथ दूसरी तरफ हमारा गुड्स भी डिक्रीज हो गया। तो ये ऊपर वाली एंट्री का बिल्कुल रिवर्स है, ऊपर हमारी लायबिलिटी इंक्रीज हुई थी, बिजनेस ने रमेश को 70,000 रुपए पे करने थे, लेकिन अब यहाँ पर बिजनेस ने क्योंकि 14,000 के गुड्स वापस कर दिए तो अब इस केस में बिजनेस की रमेश को लेकर 14,000 की लायबिलिटी डिक्रीज हो जाएगी, यानी अब 70,000 में से 14,000 कम करोगे तो बैलेंस रहेगा छप्पन हजार, फिफ्टी सिक्स थाउजेंड। अब बिजनेस ने रमेश को सिर्फ फिफ्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज पे करने हैं। तो समझ में आ रही है आपको बात? बाकी आप नरेशन लिख लेना, being 10% of goods supplied by Ramesh return. तो क्लियर हो गया। तो ये हमारे क्रेडिट ट्रांजैक्शन का एग्जांपल था जिसके अंदर हमें पार्टी का नाम गिवन था। अब क्रेडिट ट्रांजैक्शन के अंदर हमारे पास एक और केस बनता है जिसके अंदर हमें पार्टी का नाम गिवन नहीं होता, तो उस केस में हम किस तरह जनरल एंट्री करेंगे वो भी एक बार देख लेते हैं। तो यहाँ पर हमारा एग्जांपल नंबर 60 है, purchase goods on credit rupees 50,000। तो यहाँ पर बिजनेस ने उधार में क्रेडिट में 50,000 के गुड्स परचेज करें। तो क्वेश्चन ने बता दिया हमें कि ये क्रेडिट ट्रांजेक्शन है, लेकिन यहाँ पर हमें पार्टी का नाम गिवन नहीं है। तो अब इस केस में क्या होगा, जनरल एंट्री किस तरह होगी? तो सबसे पहले तो हम परचेसेस को इंक्रीज कर देंगे। बिजनेस ने गुड्स को परचेस करा है तो बिजनेस का गुड्स तो इंक्रीज हो जाएगा, तो यहाँ पर हमारा परचेसेस इंक्रीज हो जाएगा। परचेसेस हमारा असेट है, हमारा गुड्स है, और जब भी हमारा असेट इंक्रीज होता है तो उसको हम डेबिट करते हैं। तो यहाँ पर हम परचेसेस को डेबिट कर देंगे। अब क्योंकि हमें पार्टी का नाम गिवन नहीं है तो यहाँ पर हम पार्टी के नाम की जगह पर क्रेडिटर अकाउंट लिख देंगे। अब क्यों लिखेंगे ये बात आप लोगों को पहले से पता है, मैं परचेस ऑफ गुड्स के अंदर इसका लॉजिक आपको दे चुका हूँ। सेलर भी हमारा क्रेडिटर होता है, अगर हमें सेलर का नाम गिवन नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप सेलर के नाम की जगह पर क्रेडिटर अकाउंट लिख दो। तो यहाँ पर हमारा क्रेडिटर इंक्रीज हो जाएगा, तो ये भी तो हमारी लायबिलिटी है, और जब भी हमारी लायबिलिटी इंक्रीज होती है तो उसको हम क्रेडिट करते हैं। तो बस बन गई हमारी entry, purchases account debit to creditor account. तो ये एंट्री तो आपको आती थी, इसमें तो कुछ नहीं समझाना था, बस यहाँ पर आप सही कर लेना, being the goods purchase in credit आएगा। यहाँ पर हमें देखना है एग्जांपल नंबर 61 जो कि हमारा परचेज रिटर्न का है, rejected and returned 10% of goods supplied by creditor. तो यहाँ पर क्रेडिटर ने जो गुड्स सप्लाई करे थे उसका 10% गुड्स बिजनेस ने वापस कर दिया। 50,000 का 10% कितना होता है, 5,000। 5,000 का गुड्स बिजनेस ने क्रेडिटर को वापस कर दिया। तो यहाँ पर बिजनेस के पास से 5,000 का गुड्स कम हो जाएगा, तो हम अपनी परचेजेस को डिक्रीज कर देंगे। परचेजेस हमारा असेट है, असेट डिक्रीज होगा तो क्रेडिट होगा, तो यहाँ पर हम टू परचेज रिटर्न अकाउंट लिख देंगे 5,000। अब साथ के साथ हमारी लायबिलिटी भी डिक्रीज होगी। जब हमने गुड्स को परचेज करा था तो हमारी लायबिलिटी इंक्रीज हुई थी, अब जब हम गुड्स को रिटर्न कर रहे हैं तो उस केस में हमारी लायबिलिटी पांच हजार से डिक्रीज होगी, तो यहाँ पर हमारा क्रेडिटर पांच हजार से कम हो जाएगा, इसको आप सही कर लेना, ये डिक्रीज होगा। यहाँ पर हमारा क्रेडिटर डिक्रीज होगा यानी हमारी लायबिलिटी कम होगी, और जब भी हमारी लायबिलिटी कम होती है तो उसको हम डेबिट करते हैं, तो हम क्रेडिटर अकाउंट को डेबिट कर देंगे पांच हजार से, तो हमारी एंट्री बन गई creditor account debit to purchase return account. तो क्लियर है आपको, समझ में आ गई परचेज रिटर्न की एंट्री। तो बस परचेज रिटर्न के अंदर इतना ही समझना था, ये हमारा परचेज रिटर्न का पॉइंट कंप्लीट हो गया। अब हम अपनी अगली वीडियो के अंदर अपने अगले पॉइंट को देखेंगे जो कि होगा हमारा सेल रिटर्न। जिस तरह हमने परचेज रिटर्न को देखा उसी तरह हम सेल्स रिटर्न को भी देखेंगे।